नमस्कार, आप देख रहे हैं Hunkar24x7 और मैं आपके साथ रेणु चौहान। इस वक्त हम मौजूद हैं इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के कार्यालय में और हमारे साथ मौजूद है tigaon vidhansabha क्षेत्र के अध्यक्ष सुबोध चन्द्रबंशी और हम इनसे बात करेंगे आज 2019 को लेकर। हाँ सर, आपका Hunkar24x7 में बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद मैडम।
सर, आपने राजनीति कब ज्वाइन करी?
मैं इनेलो का दामन 2011 के दिसंबर में हमारे ज़िला के प्रधान बड़े भाई अरविंद भारद्वाज जी के नेतृत्व में किया था और उसके बाद पार्टियों की बहुत सारे मैंने प्रोग्राम अटेंड किया और पार्टियों का मान सम्मान जो मुझे मिला वो मैं जितना भी कहूँगा बहुत कम शब्दों में होगा। और <clears throat> Indian national Lokdal ही पार्टी एक ऐसी प्लेटफॉर्म है जो कि प्रवासियों को यहाँ जो आज रह रहे हैं इनके विकास के लिए यही एक ऐसी पार्टी है जो कुछ कर सकती है। क्योंकि मैं अगले यहाँ 27 सालों से रह रहा हूँ इस विनय नगर कॉलोनी के अंदर, tigaon vidhansabha क्षेत्र में लगता है ये कॉलोनी। आज तक यहाँ बहुत सारे सांसद भी रहे हैं, विधायक भी रहे हैं, काउंसलर भी रहे हैं, लेकिन विकास आप अभी आ भी रहे होंगे, देखे होंगे कि विकास के नाम पर बिल्कुल शून्य है। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए मैं लोगों के, लोगों से मिल रहा हूँ, लोगों के साथ बैठ रहा हूँ और उन्हें यही आह्वान कर रहा हूँ कि आने वाले समय आपका अपना पार्टी होगा, इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी होगी। आप समझने की कोशिश करिए और इसे सत्ता में लाइए। आपके अपने बीच का किसी साथी को यहाँ से आप चुनाव लड़वाइए और उसे ताकत दीजिए ताकि वो आपकी समस्याओं को भली भांति समझ सके और वो काम को करवाए और करे।
जब आपने ये पार्टी ज्वाइन करी तो क्या विचाराधीन थे आपके मन में कि आपने कोई ये पार्टी ज्वाइन करी?
जी, मुझे लगा कि अगर मैं कुछ कर सकता हूँ तो एक क्षेत्रीय पार्टी, क्षेत्रीय पार्टी का मतलब ये होता है कि क्षेत्र को, प्रदेश के अंदर जो पार्टी होती है उसकी जनाधार होती है और उसे हर चीज़ के बारे में अवगत होती है अपने प्रदेश के बारे में। जैसे कि मैं बेसिकली पीछे से बिहार से बिलोंग करता हूँ, जहाँ मेरा जन्मभूमि है, तो वहाँ के मैं लोगों को जानता हूँ, वहाँ की लोगों की नीड क्या है, ज़रूरत क्या है, कैसे मैं क्षेत्र से आता हूँ, शहरी क्षेत्र से आता हूँ कि देहात क्षेत्र से आता हूँ, वहाँ क्या काम हो सकता है। तो क्षेत्रीय पार्टी है जो लोगों की समस्याओं को बिल्कुल बहुत अच्छी तरह से भली भांति जानती है, काफ़ी करीबी से जानती है। और आपको पता है ये हरियाणा प्रदेश जो है पूरा किसानों और कमेरे वर्ग का है, ये पूरा प्रदेश है। और यहाँ इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी का बहुत बड़ी भूमिका रही है। और उन्नीस सौ चौरासी में जैसे कि सत्ता एक बहुत ज़बरदस्त तरीके से प्रदेश के अंदर आए थे और बहुत सारे विकास करवाई है यहाँ। उसके बाद से हरियाणा के अंदर विकास नाम की चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगा। जो पहले से किया हुआ है उन्हीं को वो एक मरम्मत के तौर पर कर रहे हैं ताकि लोगों का एक वोट बैंक हमारा बन सके।
हाँ सर, जैसे कि आप हरियाणा tigaon vidhansabha क्षेत्र के अध्यक्ष हैं विपक्ष पार्टी से, इस बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, विपक्ष में हम रहकर भी आज जो सत्ताधारी जो पार्टी है, ये तो बिल्कुल मान लीजिए आपकी सत्ता में आने के बाद बिल्कुल ये गुरूरता के साथ हैं, लेकिन हम लोग विपक्ष की जो एक भूमिका जो निभा रहे हैं, चाहे हमारे नेता प्रतिपक्ष चौधरी अजय चौटाला जी हैं, अभय चौटाला जी हैं, वो विधानसभा से लेकर सड़क तक लोगों की आवाज़ उठाते हुए हैं और उठा रहे हैं लगातार, चाहे किसानों का हो, चाहे किसी कमेरे वर्ग का हो, कोई भी हो, उनकी आवाज़ निरंतर वो उठाते हैं। और <clears throat> आप देख रहे हैं कि हरियाणा के अंदर एक बहुत बड़ा ये बहुत दिनों से ये एस वाई एल का मुद्दा जो चल रहा था, आ, सतलुज यमुना लिंक के बारे में, जो हरियाणा का हक में वो पानी आना चाहिए, लेकिन आज ये काम जो है आज इस सत्ताधारी के सत्ता में होना चाहिए था, लेकिन खट्टर सरकार के कान पर ये जू जरा सा भी नहीं रेंग रहा है कि ये पानी लाना चाहिए। आज हरियाणा में ये पानी अगर आता है तो लाखों और सैकड़ों की संख्या में किसान भाइयों को मदद मिलेगा और पानी की जो लेवल आज कम हो रही है हरियाणा प्रदेश के अंदर, वो भी दुरुस्त होगा। तो हम तो अपना विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं, लोगों जनता से मिल रहे हैं, जुल रहे हैं, यही है।
tigaon vidhansabha tigaon vidhansabha क्षेत्र में अब तक जिसकी सत्ता रही है उसका नेता विपक्ष पार्टी का रहा है, इस बारे में आप क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल सही कहा है कि ये हमारे विधानसभा का एक दुर्भाग्य है। फरीदाबाद ज़िला का ये tigaon vidhansabha क्षेत्र, इससे पहले भी मेवला महाराजपुर विधानसभा हुआ करता था। जब यहाँ <clears throat> मतलब कि मिली-जुली सरकार थी, अलायंस में हमारी जब सत्ता थी, तो यहाँ से कोई और विपक्षी नेता था। तो <clears throat> उसके बाद कांग्रेस की यहाँ सत्ता रहा हरियाणा के अंदर, तो विपक्ष का रहा। तो यहाँ तिगांव के अंदर एक बहुत बड़ा दुर्भाग्य माने लोगों का, या फिर लोग शायद सही तरीके से अपना विकल्प नहीं चुन पाते हैं, गलत लोगों को वोट कर देते हैं, उनके बरगलाने में आ जाते हैं। उन्हीं का आज कारण है, दशा है कि आज कॉलोनी के अंदर काम नहीं हो पा रहा मैडम, और विधानसभा के अंदर।
नहर पार एक वार्ड काउंसलर हुआ करता था जो आज के टाइम में तीन विभागों में बट गया है, तो अब उससे विकास ज़्यादा हुआ है या कम हुआ है, इस बारे में आप क्या कहेंगे?
कुछ नहीं, वो तो ये तो गवर्नमेंट की एक नीति थी, सरकार इनके हाथ में है, सत्ताधारी है ये भारतीय जनता पार्टी, इनकी पॉलिसी थी, इनके अपने नुमाइंदे थे जो पहले से लगे हुए थे संगठन में, इन्होंने देखते हुए सभी को टिकट वितरण करना था, इन्होंने अपने हिसाब से परिसीमन किया और ऐन मौके पर जो लोग और भी पार्टियों के सामाजिक विचारधाराओं के जो लोग थे, जो सामाजिक ताल्लुकात रखते थे, उन्होंने तैयारियां किया, ऐन मौके पे इन्होंने परिसीमन किया, उसके बाद इन्होंने महिला सीट किया, उसके बाद ये एक ट्रैप था, प्लानिंग के तहत ये किया गया। और पहले पूरे वार्ड में वार्ड नंबर 21 हुआ करता था और एक ही पार्षद था, तो अब भी कोई विकास का कोई खास यहाँ पर मतलब कि विकास की कोई लहरें नहीं दौड़ी। और आज तीन भागों में से विभाजित किया गया, वार्ड नंबर 23, 24 और 25, यहाँ भी किसी प्रकार का कोई भी विकास नहीं हो रहा है। और ख़ास तौर से मैं 24 नंबर वार्ड का आपको आपके इस आ, मीडिया के द्वारा लोगों तक, जनता तक बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ का जो काउंसलर हैं, विकास के नाम पर वो लोगों को सिर्फ मतलब लीपा चोपा बात कर रहे हैं। उन्होंने विकास अगर जो किया है तो बड़े सोच सोच कर किया है और सोच सोच कर ऐसे किया है कि जो उनके अपने नुमाइंदे हैं, आपको ये भी मैं आपको प्रमाण के साथ कहूँगा, जो उनके अपने नुमाइंदे थे, चुनाव में लगे थे, उनकी एक दो गलियां करवा दिया गया है। और जहां उनकी निजी अपनी संपत्तियां थी, जो कॉलोनी उन्होंने काटा है, वहां उन्होंने गली गली उन्होंने पूरे टाइल लगवाए हैं। और ख़ास तौर से जो वर्तमान का भी पार्षद है, ये कोई शोभा नहीं देता है। इससे पहले जिस तरह से वो मतलब एक सामाजिक व्यक्ति की धारा रखते थे, जीतने के बाद मुझे नहीं लगता वो उनके अंदर ये चीज़ रह गया है। और आज वो अपनी निजी संपत्तियों को बढ़ावा दे रहे हैं। ठीक है, आप यही कोई अगर जो सरकारी संस्थान वगैरह लाते या फिर आप सरकारी डिस्पेंसरी लाते, इतना बड़ा वार्ड है, आज तक एक चिकित्सा के लिए किसी भी प्रकार का कोई सुविधा मुहैया नहीं करवाए। आप अपनी निजी संपत्तियों को बढ़ा रहे हैं, आप अपना वाटिका बना रहे हैं, आप अपना स्कूल बना रहे हैं, आप अपना ऑफिस दफ्तर बढ़ा रहे हैं। तो देखिए ये शोभा नहीं देता, जनता सब कुछ देख रही है। ठीक है, जनता ने आपको जनाधार दिया, आपको जितवाया, बहुत अच्छी बात है और आप यहाँ के पार्षद हैं, लेकिन जो आपने वादा किया था, जो लोगों से कहा है, आप उस पर खरा नहीं उतर रहे। ये एक कटु सत्य है, ये मैं लोगों को बताना चाहूँगा। लोग परेशान हैं, बिजली समय पर आती नहीं है, नाली का कोई निकास नहीं है और बिजली की तार बड़े लूज हैं लोगों के गलियों में, खंभा सब मतलब डिफ़ॉल्ट लगे हुए, ये सारी समस्याएं हैं। लोग सोचा था हमारे बीच का पार्षद बनेगा तो कुछ विकास होगा, उन्होंने ऐसा ही आश्वासन दिया था कि मैं यहीं रहता हूँ, आपके बीच में रहता हूँ, कुछ करूँगा, लेकिन काम कर रहे हैं, लेकिन सोच सोच के कर रहे हैं। ये मैं उसका बिल्कुल समर्थन नहीं देता हूँ, काम बिल्कुल नहीं हो रहा है।
2019 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, इसके लिए आपकी पार्टी क्या खास तैयारियां कर रही हैं?
हमारी पार्टी, जैसे आपको पहले ही बताया, हमारी पार्टी जो इंडियन नेशनल लोकदल है, ताऊ देवीलाल जी की ये पार्टी है और हरियाणा प्रदेश की किसानों की ये पार्टी है। इस बार जो हम अपने मैनिफेस्टो जो पेश करेंगे वो आम जनमानस के हितों में होगा, कमेरे वर्ग की ये मतलब कि हितों के लिए होगा और किसानों के हितों के लिए होगा और श्रमिक लोग जो होंगे, नौकरी चाकरी वाले होंगे, उनके हितों के लिए होगा। हम इनकी तरह बड़ी बड़ी वादाएँ नहीं करेंगे कि हम बेरोजगारी भत्ता देंगे और हर वर्ष हम युवाओं को नौकरियाँ देने के काम करेंगे। इस तरह का पंद्रह लाख हम देंगे, सभी के अकाउंट में देंगे। लोगों को लारा लप्पा देकर सत्ता हासिल करने की हम नहीं कोशिश करेंगे। हम जो भी होगा आम जनमानस के लोगों को देखते हुए, किसानों को देखते हुए मैनिफेस्टो हम तैयार करेंगे और लोगों से अब भी हम मिलजुल रहे हैं। और इनसे खास तौर से जो आज लोगों को बरगलाकर जो सत्ता हासिल इन्होंने किया 2014 में, मैं सतर्क होने की इंडियन नेशनल लोकदल के तमाम पार्टी की नीतियाँ लोगों के तक पहुंचाऊंगा और आने वाले चुनाव में इनको सतर्क होने कहूँगा और अपने बीच का नेता चुने और प्रदेश का जो हित में काम करने वाली पार्टी है उनको ये सत्ता में लाए। और सौ फीसदी आपको मैं बताना चाहूँगा, इस बार इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की सरकार बनने जा रही है और बहन मायावती पूरे भारत के प्रधानमंत्री होंगे और हरियाणा प्रदेश का मुख्यमंत्री माननीय ओम प्रकाश चौटाला जो सुप्रीमो होंगे उनके नेतृत्व में होगा और ये सर्वोपरि होगा, उनका जो भी राय होगा ये है जी।
अगर 2019 में आपकी पार्टी की जीत होती है तो आप क्या नए कार्य कराएगी आपकी पार्टी जो कि पिछली बार नहीं करा पाई है?
सबसे पहले तो जी किसानों का जो है आज पूरे प्रदेश में और देश में, प्रदेश की बात नहीं करूंगा, पूरे देश में जो किसान आज त्राही त्राही कर रहे हैं, अपने उनके ही उपजाए हुए मेहनत की अपनी कमाई उनके फसल के नहीं मिल पा रहे। किसानों का हम सबसे पहले उनके कामों पर ध्यान देंगे, किसानों को बढ़ावा देंगे। उसके बाद जो जो वर्ग आम लोग हैं, जो श्रमिक टाइप के हैं, जो कमेरे वर्ग के हैं, उनको दुरुस्त करेंगे और प्रदेश के अंदर कंपनियां और नौकरियां युवाओं को देने का काम करेंगे और यातायात की सुविधाएं करेंगे। और जो कच्ची कॉलोनियां हैं, जो हमारे बाहर से आके लोग बसे हुए हमारे हरियाणा प्रदेश में प्रवासी भाई, आज पूर्वांचल के लोगों का हर पार्टी में, हर प्रदेश में उनकी बहुत बड़ी भूमिका होती है सरकार लाने में। और हम इन अनऑथराइज कॉलोनियों को नियमित कर कर पास करने का काम करेंगे, उनको ये सौगात सौगात भेंट करेंगे। यही इंडियन नेशनल लोकदल का प्रयास होगा सत्ता में आने के बाद।
लोक लाज लोक लाज से चलता है, इसका क्या मतलब है?
जी, ये ताऊ देवीलाल जी का ये स्लोगन था। वो एक किसान के मसीहा हुआ करते थे और वो लोगों को यही एक संदेश देते थे कि अगर जो आपको सत्ता में आना है, अगर जो लोक राज करना है तो सबसे पहले लोगों की लाज रखना सीखें, लोगों की लाज रखें, तभी आप एक लोक राज कर सकते हैं। चौधरी देवीलाल जी का कहना था, लोक ला राज लोक लाज से चलता है। उनका ये बहुत बढ़िया स्लोगन है।
इंडियन नेशनल लोकदल की आगे की रणनीति क्या है?
इंडियन नेशनल लोकदल की रणनीति आगे आप देख ही रहे हैं कि हरियाणा के अंदर एसवाईएल की लगातार हमारे जल नायक चौधरी अभय सिंह चौटाला जी विधानसभा के विपक्ष के नेता हैं, वो भूमिका निभा रहे हैं और किसानों के लिए ये जल लेके आएंगे। और इस पर 8 जून का आ, कल का ये बहुत बड़ा जेल भरो आंदोलन है। हमारे सभी हरियाणा के डिस्ट्रिक्ट में ये प्रयास किया जा रहा है ताकि ये सोती हुई सरकार को हम जगाने का काम कर रहे हैं। इनका ये काम था, परंतु आज ये विपक्ष के होने के नाते हम अपने प्रदेश के हित के लिए ये कार्य कर रहे हैं, लोगों के लिए हित के लिए करते भी रहेंगे। यही प्रयास है इंडियन नेशनल lokdal party.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया।
जी, आपका भी चौहान मैम।